दोस्तो डी एफसी यानि की डेडिकेटिट फ्रेट कोईडोर के बारे में तो आप सबी जानते ही होंगे ये एक फ्रेट ओनली कोईडोर है जहां सिर्फ फ्रेट ओपरेशन होगा मतलब इस रूट पर सिर्फ मालगारिया ही चलाई जाएंगी फिलहल दो डेडिकेटिट फ्रेट कोईडोर इस्टर जो पंजाब के लुधियाना से वेस्ट बेंगौल के दान कुनिक तक है जिसकी लंबाई करीब 760 किलमेटर है और वहीं वेस्टर डेडिकेटिट फ्रेट कोईडोर उत्तर परदेश के दादरी से जवाहरलाल नहरूपोर रेलवेस कर चुकी है डिएफसी को लेकर के आप सभी के मन में दो-तीन सवाल आते होंगे पहला ये कि इसके शुरू होने से जो आम पैसेंजर ट्रेंस है उनको क्या फाइदा होगा अगर इस्टर डेडिकेट फेट कोईडोर को देखें तो मेज़ॉर्टी में जो उसके ट् कोईडोर को शॉर्ट फॉर्म में डिएफसी बोलूँगा तो आप लोग समझ जाएगा खेर अगर इस्टर डिएफसी का काम पूरा हो जाता है तो जो मेज़ॉर्टी ओफ गुड्स ट्रेंड है अगर मोटे-मोटे की बात करें तो करीब 50 से भी अधिक गुड्स ट्रेंड डिएफसी पे ट्रांसफर हो जाएंगी जिस कारण से एंसियार की जो ट्रैक से उन पर लोड जो है वो कम होगा जिससे जो एक्स्प्रेस ट्रेंज है जिनकी एवरेज स्पीड करी 50 की रहती है वो भी बढ़ जाएगी और साती साथ जो सुपरफास ट्रेंज है प्रीमियम ट सबसे अधा फाइदा नॉर्मल एक्सप्रेस ट्रेंज को होगा उनकी एवरेज स्पीड में बहुत ही बड़ी बढ़ुत्री होगी डिएफसी के कारण पैसेंजर ऑपरेशन तो तेज होगा ही साती साथ जो गुड्स ट्रेंज है जिनकी एवरेज स्पीड नॉर्मली 25 किलमे एवरेज में वो करीब 22.9 टन एक्सल लोट को सपोर्ट करती है वही डिएफसी की जो ट्रेक्स है वो 25 टन एक्सल लोट को सपोर्ट करेंगे और साती साथ जो इस पर ब्रिजेज है वो करीब 32.5 टन एक्सल लोट को सपोर्ट करेंगे जिस कारण से भारी से भारी लोट ले जाने में भी इन ट्रैक्स पे कोई एसर नहीं रहेगा, ट्रैक्स मजबूत होने कारण एक बार में करीब 13,000 टन का माल एक ट्रेन में ट्रांसपोर्ट किया जा सकेगा, और हाँ एक बात आप सभी ने ध्यान दिया होगा कि DFC में सभी ट्रैक्स किनारे पोल्स नहीं है, जिस का डाउट होगा आपके मन में कि जो डेटिकेट फेट कोईडोर है, क्या उस पे जो डबल स्टैक के वैगन से वो चलाए जाए जाएंगे या नहीं, देखिए अगर बात करें इस्टर्न डेटिकेट फेट कोईडोर की तो वहाँ पे तो संभव नहीं है, लेकिन वेस्टर्न जो पोल से उनकी हाइट जाएदा है, जिस कारण से वहाँ पे जो डबल स्टैक कंटेनर है, वो बड़ी आसानी से ट्रांसपोर्ट हो पाएंगे, वैसे इस्टर्न डेफसी पे जो बड़े बड़े जो कंटेनर होते हैं डबल स्टैक के, शायद वो अपरेट नहों पाएं, लेस कारण एमिशन वाली बात भी काफी हद तक सही है, पर सोचने वाली बात यह है कि यह सारा जो काम है डीफसी का, यह खतम कब होगा, फिलहल अगर बात करे इस्टर्न डीफसी की, तो उसकी जो डेडलाइन है, वो करीब 2021 के एंड तक है, अब यह देखते हैं कि इस डेड की आईडी है, वो आपको यहां देख रही होगी, तो जाईए और रेल गयान कोश को इंस्टर्ग्राम पे जरूर से फॉलो करिए, फिलहल इस वीडियो में इतना ही बाकी वीडियो देखने ले आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, एंड गॉड ब्लेस यू झालु यू झालु झाल का बहुत बहुत बहुतब में दोने बहुत ठाउना हुग six-, फिलहे पिलहत अधार जाईड़को से फिलहत दाईंदर् का जाईब हो हिसूल什么 का बहुत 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 हैं तक आद हा नहरा है, जया में पसके भीडिबत बहू़ का बहुत बहुत